शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों में लगाना अब नहीं होगा आसान, पूरा अपडेट विस्तार से देखें। शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों में लगाना अब नहीं होगा आसान, पीएम श्री स्कूलों से होगी शुरुआत। शिक्षा मंत्रालय की यह पहल यदि रंग लाए तो शिक्षकों से अब पढ़ाने के अतिरिक्त दूसरा कोई काम नहीं लिया जा सकेगा। फिलहाल इसे लेकर चिंतित मंत्रालय इन दिनों नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत सभी राज्यों से यह गारंटी लेने में जुटा है। अरविंद पांडेय, नई दिल्ली। स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता को सुनिश्चित करने में जुटे शिक्षा मंत्रालय की यह पहल यदि रंग लाए तो शिक्षकों से अब पढ़ाने के अतिरिक्त दूसरा कोई काम नहीं लिया जा सकेगा। फिलहाल स्कूलों में शिक्षकों के पास पढ़ाई के अतिरिक्त इन दिनों प्राथमिकता का जो काम है, वो बच्चों को समय पर मिड डे मील मुहैया कराने का है।
एक शिक्षक के भरोसे चल रहे देश में ढाई लाख स्कूल। ऐसे में उनका हर दिन फोकस उसे ही तैयार कराने और बच्चों को खिलाने पर रहता है। फिलहाल इसे लेकर चिंतित मंत्रालय इन दिनों नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत सभी राज्यों से यह गारंटी लेने में जुटा है, जिनमें शिक्षकों को किसी भी गैर शैक्षणिक कार्य में न लगाया जाए। स्कूली शिक्षा की यह स्थिति देश के करीब डेढ़ लाख स्कूलों में और भी चिंताजनक है, जो सिर्फ एक ही शिक्षक के भरोसे चल रहे हैं।
सभी राज्यों से स्कूलों के चयन की प्रक्रिया अंतिम चरणों में। ऐसे में वो पढ़ाई कराए या फिर मिड डे मील तैयार करवाए। मंत्रालय ने ये पहल उस समय तेज की है जब नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी के तहत वो प्रत्येक ब्लॉक के दो स्कूलों को पीएम श्री स्कीम के तहत अपग्रेड करने जा रही है। इसके लिए सभी राज्यों से स्कूलों के चयन की प्रक्रिया अंतिम चरणों में है। हालांकि इस स्कीम का लाभ सिर्फ उन्हीं राज्यों को मिलेगा जो अपने यहाँ पूरी तरह से नीति के अमल की गारंटी देंगे। राज्यों को इसे लेकर शिक्षा मंत्रालय के साथ एक अनुबंध भी करना है। फिलहाल अब तक दिल्ली, बिहार व झारखंड सहित सात राज्यों को छोड़कर सभी राज्यों के साथ इसे लेकर अनुबंध कर लिया है। खास बात यह है कि राज्यों में पीएम श्री स्कूलों को खोलने के पीछे भी मंत्रालय का जो मकसद है, उसमें एक ऐसा मॉडल स्कूल तैयार करना है जो कि स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता पर पूरी तरह से खरा उतर सके। शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों से दूर रखे जाने की होगी कोशिश। इसके शिक्षकों की बड़ी भूमिका है। ऐसे में मंत्रालय ये सुनिश्चित करने में जुटा है कि शिक्षकों को पढ़ाई के अतिरिक्त किसी काम में न लगाया जाए। नीति में भी शिक्षकों को मिड डे मील सहित दूसरे सभी गैर शैक्षणिक कार्यों से अलग रखने की सिफारिश की गई है। बावजूद इसके शिक्षकों को अभी मिड डे मील के साथ वोटर लिस्ट के पुनरीक्षण, जनगणना सहित राज्यों की ओर से चलाए जाने वाले किसी भी प्रमुख कार्यक्रम में लगा दिया जाता है। शिक्षकों की सेवा शर्तें राज्यों के अधीन होने से वह इसे मानने के लिए बाध्य भी रहते हैं।